तो फाइनल दोस्तों आचुके हैं एक और नीव वीडियो लेकर और इस वीडियो में हम जानने वाले हैं एटेल के बढ़ते हुए प्लैंस के बारे में और दूसरा साथ ही साथ में दोस्तों हमें अपनी सिम इस भागदोर भरी संदगी में पोर्ट करवानी चाहिए या फिर हैं क्योंकि अगर एड़िल ने बढ़ा है तो जीऊ भी बढ़ा सकती और वुड़ा फोन भी बढ़ा सकती है तो हम इस इंपोर्ट करवाना क्या बेस रहेगा या फिर नहीं और बेस क्यों नहीं रहेगा इन सब बातों को जानने के लिए बने रहें मेरे सbooks तो दोस्तों मे परिचार्ज कराते थे और साथ रुपे टॉक टाइम पाया करते थे उस टॉक टाइम के साथ ही साथ कुजार रहे थे हम सब अपनी जिंदगी तभी एक धमागा होता है 27 दिसेंबर 2015 को और लॉंच कर दी जाती है जियो सिम जिस सिम ने सब कंपनियों की नाक में दमगर रखाय है और जिस वज़ेसे आप और हम टिक टॉक की यूट्वे यह सब चलाना सीखें इसलसर पहले हमेरे साथ होता किया था हम बंजी ने डिलाये करते थे और हमारा नेट हताम हो जाया करता दोस्तों इस दर के वारे तो मैं तो यूट्व पैंडी नहीं किया गारता था यह सब जब दो हमारी चल ही रही थी और 27 सेंबर 2015 के बाद जब से ये जीओ लॉंच हुई तब से इस जीओ सिम ने नाक में दम कर रखा है सारी टेलीकों कमपनियों की तो दोस्तो ये सिम एक लौती ऐसी सिम थी जिसने सारी कमपनियों को ये बताया कि आप भी सस्ते प्लान दे सकते ह जब वो लूट रहे थे इस तरीके से लूटना जायज नहीं थे तो दोस्तो इस कमपनी के चकर में सभी कमपनियों को अपने टेरे प्लान कम करने पड़े क्योंकि आप कस्टमर है मैं कस्टमर हूं जब हमें कहीं प्लान सस्ते मिलते हैं तब हम महंगे प्लान यूज नहीं क बादों को देखते हुए सारी कंपनियों ने अपने प्लान टेरे प्लान सस्ते करने पड़े और दोस्तों आज वो वक्त आ चुका है जब अपने हाथ खड़े कर दिये अटल का साफ कहिना है कि वो अफॉर्ड नहीं कर सकते हैं इस प्राइस रेंज में इतने इंटरनेट के ल लेती हैं या फिर बोड़ाफोन आइडिया में पोर्ट कर रस और दोस्तों में बता दू अगर अजैलने यह कदम जियो भी उठा सकती और यह कदम बोड़ाफोन भी उठा सकती है क्योंकि एटलने क्छ ना गुमसकर जरूर सोच रखा हुगा अगर एटेल ने प्लान्स बढ़ाए हैं तो उसे पता है के हमारी सारे customer's जो है वो G chuyow में port करवा लेंगे या फिर deb уш召ार फोन में या फिर ऐडिया में port करवा लेंगे लेकिन मैं आपको बता दू कि अगर अपने प्लांस बढ़ा हैं तो फिर अप चीजों का भी नंबर है और बुड़ा फॉन का भी नंबर है क्योंकि इनकी अफॉर्डविल्टी में कुछ भी इनके प्रॉफिट नहीं हो पा रहा था जो यह प्लांस हमें दे रहे थे जिस प्राइस रेंज में इस वज़े से दोस् जो एर्टेल ने अभी यह कदम उठाया है 25% प्लांट बढ़ाने का तो इसमें जियू और आइडिया यह दोनों पीछे नहीं हटेंगे लेकिन अगर ऐसा होता है कि इनके प्लांस नहीं बढ़ते तब एर्टेल को अपना यह कदम बापस लेना पड़ेगा तो देखते हैं आने वाले समय में कौन सी कंपनी प्लान बढ़ाती है और कौन सी कंपनीया प्लान घटाती है तो दोस्तों इनी सब बातों को जानने के लिए बने रहेगा मेरे साथ अगर वीडियो पशेंद आई हो तो लाइक कीजिएगा अगर चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई